हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका VUSport match preview में। मैं हूं आपका fantasy football host Akash Tyagi. आज हम बात करेंगे La Liga के फिक्सचर Espanyol vs Barcelona की। हर बार की तरह इस वीडियो में हम बात करेंगे previous results, La Liga table standings, probable lineups and end में बेस्ट फैंटेसी कॉम्बिनेशन की भी। पर फ्रेंड्स, इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, हम आपको बता देना चाहते हैं कि फुटबॉल की दुनिया में होने वाला ये इकलौता मैच नहीं है। इसके अलावा आज भी काफ़ी सारे मैचेस हैं, English Premier League, La Liga, League One, इस तरीके की सारी लीग्स के मैचेस हैं। अगर आप उन सब के भी previews and best fantasy combination पाना चाहते हैं तो go check it out VUSport app right now, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके साथ साथ don't forget to follow us our Instagram handle VUSport official football Instagram handle का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं हमारे आज के मैच की। सबसे पहले प्रीवियस रिजल्ट्स। अगर बात करें Espanyol की तो इन्होंने अपना पिछला मैच La Liga में ही खेला था, जो कि इन्होंने थ्री टू हारा था वर्सेस सेविया, जिसमें एक ओन गोल था करीम रेकिक का और एकमात्र गोल Espanyol के लिए जो स्कोर किया था वो किया था जावी पोएडो ने। वहीं पर अगर बात करें बार्सिलोना की तो बार्सिलोना ने भी अपना पिछला मैच La Liga में ही खेला था, जो कि इन्होंने वन जीरो जीता था वर्सेस ओसासुना, जिसमें गोल स्कोरर थे जॉर्डी एल्बा। अब हम बात करते हैं La Liga table standings की। अगर बात करें Espanyol की तो फ्रेंड्स Espanyol इस समय है नाइनटीन्थ पोजीशन पर। इन्होंने खेले हैं थर्टी थ्री मैचेस, जिसमें इनके हैं थर्टी वन पॉइंट्स। इन्होंने स्कोर किए हैं फोर्टी गोल्स एंड कंसीड किए हैं फिफ्टी सिक्स गोल्स। वहीं पर अगर बार्सिलोना की बात करें तो इनकी स्टोरी एकदम ऑपोजिट है Espanyol से। ये इस समय है फर्स्ट पोजीशन पर। इन्होंने भी खेले हैं थर्टी थ्री मैचेस, जिसमें इनके हैं एटी टू पॉइंट्स। इन्होंने स्कोर किए हैं सिक्सटी गोल्स एंड कंसीड किए हैं इलेवन गोल्स। जी हाँ फ्रेंड्स, सिर्फ ग्यारह गोल अब तक बार्सिलोना ने कंसीड किए हैं। एंड फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि रियल मैड्रिड की लास्ट नाइट गेटाफे की विन के बाद अब सिर्फ बार्सिलोना को नब्बे मिनट्स बार्सिलोना नब्बे मिनट्स दूर है अपने La Liga title से। जी हाँ, उनको सिर्फ ये मैच जीतना है और ये मैच जीतते ही वो चैंपियन ऑफ स्पेन बन जाएंगे, वो चैंपियंस ऑफ La Liga बन जाएंगे। तो सिर्फ बार्सिलोना को आज का मैच जीतना है। बट ये मैच उतना आसान नहीं होने वाला है फ्रेंड्स फॉर बार्सिलोना। ये एक लोकल डार्बी है और हमेशा से ही बार्सिलोना के लिए ये एक डिफिकल्ट मैच रहा है। Espanyol डजेंट मैटर किस फॉर्म में चल रही है या किस टेबल में अभी किस पोजीशन पर है, डर्बी हमेशा मैटर करती है इन दोनों टीम्स के लिए। और Espanyol अपना पूरा जी जान लगा देगी क्योंकि वो अभी पॉइंट्स की नीड में है, उनको काफ़ी सारे पॉइंट्स की ज़रूरत है अपने आप को रेलीगेशन में ऊपर करने की या फिर अपने आप को सेव करने की। बट स्टिल कुछ स्टैट्स ऐसे हैं जो बार्सिलोना को ऑटोमेटिकली सपोर्ट करते हैं, जैसे कि अगर बार्सिलोना के अगेंस्ट Espanyol का रिकॉर्ड देखा जाए तो वो अब तक पच्चीस मैचों में जीते नहीं है। जी हाँ फ्रेंड्स, बार्सिलोना काइंड ऑफ अगर हम इसका रिवर्स बोले तो बार्सिलोना पच्चीस टाइम्स Espanyol से जीत चुकी है। ये एक एक लॉन्गेस्ट विनलेस स्ट्रीक है किसी भी रीजनल डर्बी में। वहीं पर अगर बार्सिलोना की बात करें तो वो अपने चौदह गेम्स जो कि उन्होंने अवे के पोजीशन पर खेले हैं अपने होम से, उनमें वो अनबीटन रही है और आज का मैच भी बार्सिलोना के लिए अनबीटन है। तो ये भी एक पॉइंट है जो बार्सिलोना को फेवर करता है। पर एक पॉइंट और है बार्सिलोना के लिए कि वो अपने लास्ट टू अवे मैचेस में जीते नहीं है। तो आज भी एक और मैच उनका अवे पे है, तो you never know, जैसे कि हमने आपको पहले बताया कि Espanyol बहुत ज़्यादा नीड में है पॉइंट्स की, तो वो अपना जी जान लगाएंगे, तो हो सकता है कि बार्सिलोना को यहाँ पर अपसेट होने का मौका मिल सकता है। वहीं पर अगर Espanyol की बात करें तो उनकी फॉर्म इस स्टेज पर काफ़ी परेशान करने वाली है या फिर काफ़ी सोचने वाली है, क्योंकि लुइस गार्सिया की ये जो Espanyol की टीम है, स्पेन के टॉप फ्लाइट दस मैचेस में से सिर्फ एक मैच जीती है। तो आप इसी बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितना स्ट्रगल कर रहे हैं वहीं पे। और एक तरीके से देखा जाए तो लुइस गार्सिया की इस टीम का सेकंड वर्स्ट होम रिकॉर्ड है इस पूरे La Liga season में। उन्होंने सोलह मैचेस में सिर्फ सत्रह पॉइंट्स लिए हैं। तो आप देख सकते हैं कि इन स्टैट्स से कि बार्सिलोना ऑटोमेटिकली फेवरेट्स तो हैं ही, क्योंकि Espanyol का रिकॉर्ड भी कुछ ऐसा है और बार्सिलोना की खुद की फॉर्म भी बेटर है। बट स्टिल हम ये बात दोबारा बोलना चाहेंगे कि ये मैच बार्सिलोना के लिए ईजी नहीं होने वाला है। तो फ्रेंड्स, इससे पहले कि हम आगे बढ़ें और बात करें प्रोबेबल लाइनअप्स की, हम आपको बता दें that this video sponsored by Vision eleven. इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
ब्रो, अक्षर सही है।
बात मान शम्मी।
सिर्फ अक्षर और शामी क्यों? उमरान, हर्षल और मनीष सबके साथ खेलो।
इस पे।
विजन इलेवन, इसकी झलक सबसे अलग।
This game involves an element of financial risk and may be addictive. Please play responsibly and at your own risk.
तो अब हम बात करते हैं हमारे प्रोबेबल लाइनअप्स की। सबसे पहले Espanyol. फ्रेंड्स, हमारे अकॉर्डिंग Espanyol एक फाइव थ्री टू फॉर्मेशन में खेल सकते हैं, जिसमें गोलकीपर हो सकते हैं पचेको, फाइव मैन डिफेंस में हो सकते हैं Gil, Montes, Gomez, Cabrera and Olivan. Olivan के साथ ओलिवान की जगह शायद पेड्रोसा भी स्टार्ट कर सकते हैं, कंफर्म नहीं है, डिपेंड करता है लुइस गार्सिया किस टाइप की टीम रखना चाहेंगे, बट मोस्ट प्रॉब्ली ओलिवान ही यहाँ पर स्टार्ट करते हुए आपको दिख सकते हैं। फैंटेसी पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो गिल एक काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर है जो कि डिफेंस के साथ साथ ऑफेंस में भी रोम करते हैं, और हमें उम्मीद है कि इस मैच में बार्सिलोना काफ़ी ज़्यादा पोजीशन रखने वाली है। तो आप उम्मीद कर सकते हैं कि शायद डिफेंस के पास बहुत कम चांसेस होंगे ये पासिंग या फिर बॉल रखने के, तो ये आपको टैकल्स या फिर इंटरसेप्शन से ही पॉइंट्स दिलाते हुए मिल सकते हैं। उसके अलावा देखा जाए तो गोमेज काफ़ी अच्छे हेडर ऑफ the ball है, अगर फ्री किक सिचुएशन से या फिर कॉर्नर से अगर इनको चांस मिलता है तो ये गोल स्कोर कर सकते हैं। वहीं पर अगर मिडफील्ड की बात करें तो वहां पर हो सकते हैं Darder, Denis Suarez, Puado. Friends, Sergi Darder इनके एकमात्र स्टार प्लेयर हैं जो कि आपको असिस्ट और गोल से कंट्रीब्यूट करते हुए मिल जाते हैं। ये मोर लाइक इनके प्ले मेकर हैं जो कि आपको अटैकर्स के पीछे गेम बनाते हुए दिख जाएंगे, चांस क्रिएट करते हुए दिख जाएंगे। सिर्फ क्रिएट नहीं, ये एक तरीके से इनके एंकर मैन है, ये आपको असिस्ट करते हुए मिल जाएंगे, ये आपको शॉट्स ऑन टारगेट करते हुए मिल जाएंगे। तो Espanyol में जो भी मिडफील्ड में होती है चीज़ें जिसकी वजह से उनके या तो गोल्स बनते हैं या फिर डिफेंसिव ड्यूटीज भी आपको सर्जी दर्दर करते हुए मिल जाएंगे। तो फैंटेसी पॉइंट ऑफ व्यू से ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक बन जाते हैं, क्योंकि आपको ये tackles, interception, assist, goals, shots on target से काफी ज्यादा पॉइंट्स दे सकते हैं। इवन हम तो कहेंगे कि ये आपके लिए एक सिचुएशन में वाइस कैप्टन ऑप्शन भी बन सकते हैं। वहीं पर इनके साथ हो सकते हैं Denis Suarez, ex Barcelona player, ex not ex Sevilla sorry Celta Vigo player जो कि अभी लोन पर है एस्पेनियोल में, काफ़ी अच्छे प्लेयर है, अपने दिन पर ये मैच पलट सकते हैं, बहुत ही अच्छे ड्रिबलर हैं, ये आपको passes, tackles, shots on target से काफ़ी अच्छे पॉइंट्स दे सकते हैं। वहीं पर इनके साथ हो सकते हैं स्पेनिश इंटरनेशनल पुआडो, जिन्होंने पिछले मैच में गोल भी स्कोर किया था, तो होपफुली अपनी जो फॉर्म है उसको कैरी फॉरवर्ड करेंगे और आज शायद लुइस गार्सिया इनको दोबारा चांस देंगे और ये अपनी पोजिशन पोजीशन यहाँ पर रखेंगे। वहीं पर अगर अटैक की बात करें तो ब्रेथवेट फाइनल इंजरी से वापस आ चुके हैं, तो होपफुली वो मैच ये मैच स्टार्ट करेंगे। वहीं पर इनके साथ हो सकते हैं होजेलू, इनके स्टार्स अटैकर और या फिर आप कहें कि गोल स्कोरिंग का सारा जिम्मा जिनके ऊपर होने वाला है वो है स्पेनियोल के होजेलू। ये पेनल्टीज पर भी होंगे। अगर आपको लगता है कि स्पेनियोल गोल स्कोर करेगी तो ये काफ़ी अच्छी ऑप्शन आपके लिए हो सकते हैं, ये एक वाइस कैप्टन ऑप्शन भी आपके लिए बड़े आराम से बन सकते हैं। ओवरऑल देखा जाए तो स्पेनियोल की पूरी टीम फ्रेंड्स पोजीशन बहुत कम रखने वाली है, आपको टैकल्स, इंटरसेप्शन से पॉइंट्स शायद ज़रूर दिला सकते हैं, बट you never know कि ये काउंटर पर कभी भी आ, कोशिश करेंगे काउंटर पे गोल स्कोर करने की। और होजेलू जो है काफ़ी अच्छे आ, एक स्ट्राइकर हैं जो कि बॉक्स के अंदर एक बॉक्स टू बॉक्स स्ट्राइकर आप इनको कह सकते हैं। साथ में ब्रेथवेट जो है वो एक बहुत ही अच्छे हेडर ऑफ the ball हैं, ये कोशिश करेंगे अपनी एक्स टीम को हर्ट करने की यहाँ पर और वो कर भी सकते हैं। सो, आप किसी भी दिन स्पेनियोल को इस मैच से आउट नहीं कर सकते, उनके पास एक्स्ट्रा मोटिवेशन जरूर है, but still Barcelona is Barcelona friends, और इस मैच को वो जीत सकते हैं, नॉट आसानी से, बट येस यहाँ पर बार्सिलोना फेवरेट्स है ये मैच जीतने के लिए। वहीं पर अगर बार्सिलोना की बात करें तो फ्रेंड्स ये एक फोर थ्री थ्री फॉर्मेशन में खेल सकते हैं, जिसमें गोलकीपर हो सकते हैं टर स्टेगन, फोर मैन डिफेंस में हो सकते हैं Jules Kounde, Araujo, Christensen and Balde. Friends fantasy point of view से ये चारों ही डिफेंडर हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक बन जाते हैं, क्योंकि जैसे कि हमने आपको पहले ही बताया, एक तो बार्सिलोना सारा पोजीशन, काफ़ी ज़्यादा पोजीशन अपने पास रखने वाली है, तो आपको काफ़ी पासेस से पासिंग से ये पॉइंट्स दिला सकते हैं। उसके अलावा इंटरसेप्शन, टैकल्स और ऑफेंसिवली भी बाल्डे और कुंडे काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं जो कि रेगुलर बेसिस पर आपको डेंजरस एरियाज में रोम करते हुए मिल जाएंगे, चांस क्रिएट करते हुए मिल जाएंगे, आपको क्रॉसेस मार डी सेंटर की तरफ डालते हुए मिल जाएंगे। एंड जिस तरीके से लेवेंडोस्की सेंटर में एक स्टार स्ट्राइकर है, जिस तरीके के स्ट्राइकर लेवेंडोस्की हैं, तो शायद वो उन क्रॉसेस को मिस नहीं करेंगे। तो you never so you never know, शायद हेडर से भी आपको लेवेंडोस्की गोल करते हुए मिल जाएं और बाल्डे और कुंडे आपको असिस्ट करते हुए मिल जाएं। So technically fantasy point of view से ये चारों ही डिफेंडर हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। वहीं पर इनके मिडफील्ड में हो सकते हैं Pedri, Busquets and de Jong. Friends Busquets कोशिश करेंगे एक आ, बहुत ही अच्छे नोट पर अपना बार्सिलोना करियर खत्म करने की। ये उनकी लास्ट डर्बी होगी, क्योंकि वो एक ऑलरेडी ये अनाउंस कर चुके हैं कि सीजन के बाद वो बार्सिलोना छोड़ देंगे। एक लेजेंडरी मिडफील्डर जिन्होंने अपनी पूरा पूरा करियर बार्सिलोना को दे दिया, one of the best defensive midfielders football have ever seen. So Busquets कोशिश करेंगे, ये इनके एक एंकर मैन है जो कि आपको टैकल्स, इंटरसेप्शन, पासेस से काफ़ी ज़्यादा पॉइंट्स देने वाले हैं। ये शायद आपको असिस्ट या फिर गोल से उतना कंट्रीब्यूट नहीं करेंगे फ्रेंड्स, बट ये जो एंकर मैन की तरह जो मिडफील्ड को होल्ड करते हैं, जिससे कि आपको पेड्री और डियोंग जो है आगे रोम करते हुए मिलेंगे, जिसकी वजह से आगे आपके विंगर्स जो हैं वो अटैक फ्रीली अटैक करते हुए आपको मिलेंगे और डिफेंस के आगे एक शील्ड की तरह ये रहते हैं और इनका बॉल डिस्ट्रीब्यूशन बहुत बढ़िया है। So fantasy point of view से अगर आपको कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स की जरूरत है, शायद आप इनको एक एज अ पंट पिक ले सकते हैं ओवर फ्रेंकी डियोंग भी। फ्रेंकी डियोंग भी आपको काफी ज्यादा पॉइंट पासिंग पॉइंट्स देते हुए मिल जाएंगे, बट टैकल्स और इंटरसेप्शन से ज्यादा पॉइंट्स देने के चांसेस बुस्केट्स के हैं। वहीं पर पेड्री हो सकता है थोड़ा सा और एडवांस या फिर थोड़ा और अटैकिंग रोल में आपको खेलते हुए मिल जाए। फॉर एग्जांपल आगे विंगर्स पे रफीनिया, लेवेंडोस्की, गावी के थोड़ा सा पीछे, या फिर हो सकता है कि लेवेंडोस्की एक लोन स्ट्राइकर खेले और बुस्केट्स और डियोंग थोड़ा सा पीछे आके डिफेंसिव रोल में, पेड्री थोड़ा सा आगे आके खेल सकते हैं ऑफेंसिव रोल में। रवि जो है अपने मिड मैच के बीच में ये सब चेंजेस करते रहते हैं। हो सकता है कि वो फोर थ्री थ्री से फोर टू थ्री वन पे स्विच कर दें, जिसकी वजह से पेड्री को काफ़ी ओपन स्पेस मिलेगा चांस क्रिएट करने का। वो काफ़ी अच्छे पासेस कर सकते हैं, वो शॉट्स ऑन टारगेट ले सकते हैं, वो इवन गोल भी स्कोर कर सकते हैं। So fantasy point of view से बुस्केट्स, डियोंग एंड पेड्री भी हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक बन सकते हैं। वहीं पर अगर बात करें अटैक की, तो वहां पर हो सकते हैं रफीनिया या फिर डेम्बले। रफीनिया जो कि पिछले मैच में उनको एक नॉक लगी थी, हालांकि वो वापस आ चुके हैं, ऐसा कुछ चिंता करने वाली बात नहीं है, बट हो सकता है कि आज का मैच वो बेंच से स्टार्ट करें क्योंकि डेम्बले कंप्लीटली फिट हैं। सो डिपेंड करता है कि रवि किसको स्टार्ट करते हैं। अगर रफीनिया स्टार्ट करते हैं तो वो ऑटोमेटिकली हमारे लिए एक वाइस कैप्टन पिक बन जाते हैं। फ्रेंड्स, ये ब्राजीलियन इंटरनेशनल बहुत ही fantastic dribbler of the ball, right side से आपको कट करते हुए मिल जाएंगे, ड्रिबल करके अंदर घुसने की कोशिश करते हैं जिससे चांस क्रिएशन होता है, ये क्रॉसेस देते हैं जिससे लेवेंडोस्की को काफी डिलीवरीज लेवेंडोस्की के लिए देने वाले हैं और ये खुद भी बहुत अच्छे शॉट्स ऑन टारगेट लेते हैं एंड गोल्स भी स्कोर करते हैं। वहीं पर अगर हम लेफ्ट साइड से बात करें तो वहां पर आपको मिलेंगे स्पेनिश इंटरनेशनल गावी, जो कि बहुत ही फैंटास्टिक टैलेंट है बार्सिलोना के। आपको लेफ्ट साइड से ये कट करते हुए मिल जाएंगे। ये भी अगेन जस्ट लाइक रफीनिया बहुत ही अच्छे ड्रिबलर हैं, chance creation, shots on target, passes, even defensive duties भी आपको ही करते हुए मिल जाएंगे। आप बाल्डे की हेल्प करते हुए आपको पीछे डिफेंस में भी मिल जाएंगे। वहीं पर अगर इनके लोन स्ट्राइकर लेवेंडोस्की की बात करें तो इनकी आ, इनके बारे में शायद ही कोई जो नहीं जानता होगा। One of the fantastic strikers in the football world right now. ये चाहे हेडर हो या फिर ओपन प्ले हो या फिर बॉक्स के अंदर हो, एक बॉक्स टू बॉक्स अटैकर है ये, और ये आपको बड़े आराम से गोल स्कोर करते हुए मिल जाएंगे और फैंटेसी पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए कैप्टनसी पिक ऑटोमेटिकली बन जाते हैं। फ्रेंड्स, हम उम्मीद कर रहे हैं कि बार्सिलोना इस मैच को जीतेंगी ज़रूर, शायद उतना आसान नहीं होगा जीतना, उनको थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, बट शायद उस मैच को टू वन या फिर टू जीरो बड़े आराम से जीत सकते हैं। अब हम बात करते हैं हमारे बेस्ट फैंटेसी कॉम्बिनेशन की। तो जैसे कि हमने आपको पहले बताया कि बार्सिलोना यहाँ पर फेवरेट है और उनके चारों ही डिफेंडर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो हमारा कॉम्बिनेशन भी कुछ उसी तरीके से होगा। हमारे गोलकीपर होंगे पचेको, फोर मैन डिफेंस में होंगे क्रिश्चियनसन, कुंडे, अराओ, बाल्डे।
फोर मैन मिडफील्ड में होंगे Darder, Frenkie de Jong, Victor Souza and Pedri Gonzalez. Attack में हमने लिया है लेवेंडोस्की और होजेलू को। हमने कैप्टन किया है लेवेंडोस्की को, वाइस कैप्टन हमने किया है बाल्दे को। आप चाहे तो वाइस कैप्टन सर्जी दादर को भी कर सकते हैं, और अगर आपको लगता है कि Espanyol इस मैच में गोल स्कोर करेगी तो आप होजेलू को भी वाइस कैप्टन कर सकते हैं। हमने सूजा को यहाँ पे लिया है क्योंकि वो टैकल्स, इंटरसेप्शन से काफ़ी ज़्यादा पॉइंट्स दे सकते हैं, तो एक डिफरेंशियल पिक हमारे लिए यहाँ पर हो सकते हैं जो कि थोड़ा सा अलग शायद ज़्यादा पॉइंट्स हमें दे सकते हैं। अगर रफीनिया खेलते हैं तो आप शायद क्रिश्चियनसन को हटा के या फिर अराउओ को हटा के रफीनिया को ले सकते हैं अटैक में और उनको वाइस कैप्टन बिल्कुल आराम से कर सकते हैं फ्रेंड्स, वो किसी भी दिन मैच पलट सकते हैं। सो, ये था एक कॉम्बिनेशन जिसमें आप अपने अकॉर्डिंग चेंजेस कर सकते हैं depending on the playing eleven and depending on your gut feeling. So friends, ये था एक छोटा सा प्रीव्यू La Liga के मैच Espanyol vs Barcelona का। होपफुली आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो please like this video and इसी और वीडियोस के लिए please subscribe to VUSport channel. Thank you.